हेलो व्यूअर्स, मैं हूं मयंक और स्वागत है आप लोग का मेरे इस न्यू वीडियो में। आज का जो वीडियो का टॉपिक है बहुत ही सिंपल है, why do business need system analyst. किसी भी बिजनेस में system analyst का ज़रूरत क्यों होता है। दूसरा जो है टॉपिक वो है user. User क्या होते हैं। अगर आप लोग ignou से bca कर रहे हो या mca कर रहे हो, MCS-014 जो कोर्स कोड है System एनालिसिस एंड डिजाइनिंग, उसके फर्स्ट ब्लॉक से सेकेंड यूनिट से ये टॉपिक बनता है, ठीक है, आता है। तो देखते हैं इसे हम लोग कैसे डील करेंगे एग्जामिनेशन में अगर पूछा जाएगा तो। ये मेरा सेट का सेवन्थ वीडियो है, बाकी का वीडियो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। जो टॉपिक था हमारा why do business need system analyst, ये थ्योरी है, आप लोग को थ्योरी नहीं लिखना है, पॉइंट में लिखना है। मैं बताऊंगा पॉइंट में कैसे आप लोग को मेंशन करना है, ठीक है। आप देख सकते हो पांच पॉइंट मैंने बना के रखा हुआ है यहाँ पे कि why do business need system analyst. पहला जो पॉइंट है, एनालिसिस करता है, डिजाइनिंग करता है। कौन? आपका system analyst. किसी भी बिजनेस में एनालिसिस और डिजाइनिंग का काम करता है। दूसरा मेकिंग, मतलब कि नया नया आइडिया बना के देता है किसी भी सॉल्यूशन को करने के लिए, ठीक है। रिकमेंड करेगा न्यू न्यू आइडिया, नया नया सॉल्यूशन को रिकमेंड करेगा, कंपनी को देगा कि हाँ कोई भी काम को करने के लिए, किसी भी System को कंप्लीट करने के लिए वो न्यू न्यू आइडिया को रिप्रेजेंट करके देता है। कौन देता है? आपका system analyst. तीसरा जो है एनालाइजिंग का काम करता है, कम्युनिकेटिंग का काम करता है, ठीक है। इसका मतलब ये है, इस टॉपिक का मतलब, इस पॉइंट का मतलब ये है, सपोज़ कोई कंपनी है, कंपनी में बहुत बड़े लेवल पे कोई अधिकारी या कोई सीईओ है, उन्हें नहीं पता है कि IT की क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है, या उन्हें IT के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, तो वो जो बिजनेस का जो रिक्वायरमेंट होगा उसे ट्रांसलेट करके बताए, अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके बताएगा उन्हें, ठीक है, कि बिजनेस को चलाने के लिए या किसी भी System को बनाने, बनाने के लिए किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होएगी। चौथा जो है आपका डॉक्यूमेंटिंग एंड इवैल्यूएशन, डॉक्यूमेंटिंग का काम, डॉक्यूमेंटेशन का काम करता है, ठीक है। कौन करेगा? आपका system analyst. पांचवा जो है अलग-अलग मॉडलिंग लैंग्वेज का यूज करके, टेस्टिंग मेथड का यूज करके, डेटा फ्लो डायग्राम का यूज करके, डायग्राम का यूज करके कंपनी को, कंपनी के प्रोजेक्ट को सक्सेस करने में हेल्प करता है। कौन? आपका system analyst. ये पांच पॉइंट है, बहुत ही सिंपल में मैंने बना के रखा हुआ है। अगर आप लोग को शॉर्ट में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लोग इजीली इस पांचों पॉइंट को लिख सकते हैं। जो दूसरा पॉइंट है user, आप देख सकते हो आपके ब्लॉक में यहाँ पे लिखा हुआ है 2.3 में आएगा user. इसका भी दो पार्ट होते हैं, इंटरनल user और एक्सटर्नल user. तो चलिए देखते हैं। अगर आप लोग को पूछा जाता है शॉर्ट में what is user, तो सिंपल लिखोगे, बच्चों को भी डेफिनेशन पता है user क्या होता है, जो किसी भी चीज़ को यूज़ करते हैं। आप देख सकते हो people who use information system, ठीक है, जो भी कोई भी जैसे कि System है, System में user क्या हो जाएगा, जो वहाँ के एम्प्लॉय हैं, ठीक है, वो सब क्या है वहाँ के user कहलाएंगे, जो उस System को यूज़ कर रहे हैं। तो इसका भी दो पार्ट होता है, इंटरनल user और दूसरा होता है आपका एक्सटर्नल user. इंटरनल user क्या होता है, जो कंपनी के अंदर के जो एम्प्लॉय होते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाएंगे आपका इंटरनल user. और जो कंपनी का जो बाहर का एम्प्लॉय होगा वो क्या कहलाएगा आपका एक्सटर्नल user. कंपनी का जो एम्प्लॉय है सबका फंक्शन मतलब कि आप उनसे अलग अलग तरह के फंक्शन काम करवा सकते हो या या जो भी उसका रोल है सारे रोल को आप लोग यूज़ कर सकते हो। बट बाहर के जो user होगा उसका फंक्शन क्या होगा, लिमिटेड होगा। क्या होगा, लिमिटेड होगा। आपके जो कंपनी के जो user होंगे उसको आपको पे करना होगा, ठीक है, और बाहर के जो user होंगे वो <laughs> उन्हें आपको पे नहीं करना होगा, ठीक है। वो सिंपल से इसका भी तीन तीन पॉइंट है, इंटरनल user का और एक्सटर्नल user का, ठीक है। और ये छोटा सा डेफिनेशन है। और बाकी आपका ये why do business need system analyst, इसका पाँच पॉइंट है। आप लोग वीडियो को पॉज करके इसे नोट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो करें लाइक, जो लोग न्यू देख रहे हैं वो लोग करें सब्सक्राइब। जल्दी मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।